हेलो genius लोग, आइए करते हैं ज्ञान का भोग। तो इस वीडियो में हम देखेंगे पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात, trigonometrical ratios of complementary angles. इससे पहले पूरक कोण क्या होते हैं, तो एक त्रिभुज ले लेते हैं। देखिए एक त्रिभुज है ए बी सी, एक त्रिभुज है ए बी सी, तो इसके जो कोण है वो पूरक कोण तब कहलाएंगे जब इसके कोई दो कोण, कोई दो कोण, ठीक है, ये वाला कोण और ये वाला कोण मान लीजिए, इन दोनों कोणों का योग 90 डिग्री हो, मतलब angle A plus angle C जो है वो 90 डिग्री हो, 90 डिग्री हो तो हम क्या कहते हैं कि ए और सी क्या है, पूरक कोण है। मैंने आपको त्रिभुज चैप्टर में भी ये पढ़ाया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाके देख सकते हैं, आपको पूरक कोण अच्छे समझ में आ जाएगा। पूरक कोण को इंग्लिश में कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। तो angle A plus angle C is equal to 90 degree है। अब हमें इसके त्रिकोणमितीय अनुपात निकालने हैं, ठीक है। तो पहले हम त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल लेते हैं कोण ए के लिए। हमें निकालना आता है sine A is equal to क्या होता है, B C upon A B, ठीक है। कॉस ए, कॉस ए क्या हो जाएगा, आधार बटे कर्ण, A B upon A C. Tan A क्या होगा, B C upon A B, ठीक है। और कॉसेक ए, अब इसको पलट देंगे तो देखिए A B upon B C, A C upon A B, ठीक है, और cot A is equal to A B upon B C, ये आ गया। अब पूरक कोण कौन कौन से हैं, एंगल ए और angle C is equal to 90 degree. अब अगर एंगल सी हम निकालें तो angle C is equal to क्या आ जाएगा, 90 डिग्री माइनस एंगल ए, ठीक है। यहाँ हम एंगल हटा देंगे, मतलब ऐसे लिख देंगे C is equal to 90 degree minus A, मतलब वही है कि कोण सी, ठीक है, सुविधा के लिए आसानी हो जाएगी इससे। तो जो एंगल सी है वो किसके बराबर है, 90 डिग्री माइनस एंगल ए के। अब 90 डिग्री माइनस ए मतलब क्या है, कोण सी, इसके अगर त्रिकोणमितीय अनुपात निकालें, कोण सी के त्रिकोणमितीय अनुपात निकालते हैं, तो चलिए निकालते हैं। और हम कोण सी को क्या लिख देंगे, 90 माइनस ए, मतलब क्या है, साइन 90 डिग्री माइनस ए, यहाँ ए का मतलब एंगल है, एंगल ए, तो 90 माइनस ए मतलब क्या है, कोण सी के लिए निकाल रहे हैं, तो साइन सी क्या होगा, A B upon A C, A B upon A C. ऐसे ही कॉस 90 माइनस ए मतलब cos C is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, cos C B C upon A C. और टेन नाइन्टी माइनस ए क्या हो जाएगा, तो टेन नाइन्टी माइनस ए हमारे पास क्या हो जाएगा, A B upon B C, A B upon B C, A B upon B C हो गया। अब कॉसेक नाइन्टी माइनस ए पलट देंगे, is equal to A C upon A B, ठीक। अब sec ninety minus A is equal to क्या आ जाएगा हमारे पास, ए सी अपॉन बी सी। और कॉट नाइन्टी माइनस ए क्या आ जाएगा हमारे पास, B C upon A B, ठीक है। तो मान लिया ये, ये जो हमने त्रिकोणमितीय अनुपात निकाले थे कोण ए के लिए, ये है समीकरण नंबर 1, ठीक है। और ये जो हमने सी के लिए मतलब 90 माइनस ए के लिए निकाले थे वो क्या है, समीकरण नंबर 2 के अंतर्गत आते हैं। यहाँ बी सी अपॉन ए सी होगा, ठीक है, यहाँ B C upon A C perpendicular upon hypotenuse, B C upon A C, ठीक है। तो देखिए sine A is equal to B C upon A C है, हम्म, तो बी सी अपॉन ए सी के बराबर यहाँ पे कुछ आ रहा है, तो देखिए यहाँ पे ये आ रहा है बी सी अपॉन ए सी के बराबर। Cos A, cos A is equal to क्या है, A B upon A C, A B upon A C इसके बराबर आ रहा है, मतलब साइन नाइन्टी माइनस ए, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम तुलना कर दें समीकरण एक, समीकरण एक, इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2 को, इक्वेशन 2 को कंपेयर कर दें, जब हम कंपेयर कर देते हैं, तुलना कर देते हैं, तो देखिए क्या आ जाएगा हमारे पास, sine ninety minus A is equal to क्या आ गया हमारे पास, साइन नाइन्टी माइनस ए किसके बराबर था, A B upon A C के, ये किसके बराबर आ गया, A B upon A C is equal to cos A के, कॉस ए के। ऐसे ही जब हम कॉस नाइन्टी माइनस ए को कंपेयर कर देते हैं, cos 90 minus A is equal to B C upon A C, B C upon A C is equal to sine A, तो cos 90 minus A is equal to sine A. ऐसे ही जब आप कंपेयर कर देंगे तो देखिए tan 90 minus A is equal to A B upon B C, A B upon B C is equal to cot A, तो कॉट ए आ जाएगा। Cosec 90 minus A is equal to cosec 90 minus A is equal to A C upon A B, A C upon A B, और यहाँ देखिए A C upon A B is equal to sec A, sec A, cosec 90 minus A is equal to sec A. अब sec 90 minus A is equal to sec 90 minus A, sec, हाँ, sec 90 minus A is equal to A C upon B C, यहाँ पे भी ए सी हो जाएगा, तो sec 90 minus A is equal to किसके बराबर हो जाएगा, ए सी अपॉन बी सी, तो यहाँ ए सी अपॉन बी सी मतलब कॉसेक, और cot 90 minus A is equal to किसके बराबर हो जाएगा, B C upon A B. अब B C upon A B देखिए यहाँ पे टेन ए के बराबर है। तो ये है हमारे पूरक कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात, trigonometrical ratios of complementary angles. क्या है, sine 90 minus A is equal to cos A, cos 90 minus A is equal to sine A, tan 90 minus A is equal to cot A, cos 90 minus A is equal to sec A, sec 90 minus A is equal to cosec A और cot 90 minus A is equal to tan A. फिर से देख लेते हैं क्या किया हमने कि ए और सी जो है वो क्या है, पूरक कोण है, तो हमने ए के त्रिकोणमितीय अनुपात निकाल लिए, फिर angle C, angle C is equal to लिख सकते हैं 90 माइनस एंगल ए, फिर 90 माइनस ए के लिए हमने त्रिकोणमितीय अनुपात निकाले, फिर कंपेयर कर दिया तो त्रिकोणमितीय अनुपात आ गए पूरक कोण के लिए। तो यहाँ जो ए का मान है वो 0 और 90 डिग्री के बीच में आता है। अगर 0 और 90 हो तो क्या होगा, तो देखिए अगर यहाँ पे रख दें साइन 90 माइनस ए, ठीक है, तो ए की वैल्यू अगर 0 रख दी मान लीजिए, ये अलग से कर दे दिया, ये नोट में लिख लीजिएगा कि इफ यदि A is equal to 0 degree and A is equal to 90 degree, note है ये, ठीक है, if A is equal to 0 degree and A is equal to 90 degree, तो A is equal to 0 रखते हैं पहले, साइन किसी में भी रख सकते हैं, साइन में रख लेते हैं, तो sine 90 minus 0 is equal to cos 0, तो साइन 90 माइनस 0 मतलब क्या है, साइन 90, और sine 90 is equal to cos 0 की वैल्यू कितनी होती है, 1। साइन 90 की वैल्यू 1 होती है, कॉस 0 की वैल्यू 1 होती है, मतलब ये सेटिस्फाई करता है, मतलब ए का मान 0 हो सकता है, 0 और 90 के बीच में भी हो सकता है और 0 भी हो सकता है। अब 90 देख लेते हैं, तो साइन 90 माइनस 90 और ए कॉस ए, ए की वैल्यू क्या रखी हमने 90, तो यहाँ देखिए साइन 0 is equal to cos 90 is equal to कितना आ जाएगा, साइन 0 0 होता है, कॉस 90 0 होता है, तो ये भी कंडीशन सेटिस्फाई करती है। मतलब जो ए की वैल्यू है, जो ए की वैल्यू है वो 0 और 90 के बीच में भी आती है, 0 भी हो सकती है, 90 भी हो सकती है। 0 is less than equal to A less than equal to 90 degree, ठीक है। मतलब ए की जो वैल्यू है वो 0 और 90 के बीच में होगी, 0 भी हो सकती है, 90 भी हो सकती है। तो ये था पूरक कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात, जो टॉपिक है trigonometrical ratios of complementary angles, इनके लिए था। इसके जो एग्जाम्पल्स हैं उन्हें हम अगली वीडियो में देखेंगे। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद।